गेमिंग, इडिटिंग, ग्राफिस डिजाइनिंग और ऐसे बहुँ सारे टास्क के लिए आपको एक गेमिंग लैप्टॉप की नीड होती है और ये कहें कि एक हाई पर्फरमेस लैप्टॉप की नीड होती है विच डेडिकेट ग्राफिस कार्ड और आप 60-70,000 से जादा किस लैप्टॉप में स्पेंड नहीं करना चाहते और इवन आपके पास 45,000 रुपीस से जादा पैसे भी नहीं है तो मैंने इस वीडियो में आपके लिए अंडर 70,000 तक सारे बेस्ट लैप्टॉप पिक किये हैं जो अपने प्राइस को फुल्ली जस्टिफाई करते हैं तो प्राइसी टेक रिलेटेड वीडियो से लेकर आते रहता हूं तो आप चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं और अगर आपको अपने लैप्टॉप पर चेस करने में एस्ट्रा 500 से 1,000 रुपीस तक कैस बेक चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं लैप्टॉप बताने से पहले थोड़ी बातचीत करना भी ज़रूरी है अगर आपको कोडिंग, प्रोग्रामिंग, ओफिस टास्क, मुवी अगर है जैसे नॉर्मल टास्क करने हैं तो इस सारे टास्क आप एक एंट्री लेवल 30,000 के i3 12th generation और Ryzen 3 7th gen वाले लैप्टॉप म तो भी आप विंडो प्लस C दबाकर को पाइलेट खोल सकते हैं और अगर आपने इस ट्रिक से अभी को पाइलेट ओपन किया है तो वीडियो को लाइक करें अगर आप अभी भी लैप्टॉप से लेट नहीं कर पा रहे हैं तो आप मेरी लैप्टॉप बाइंग गाइड की वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बैटर तरीके से एस्प्लेंड किया है कि आपको किस यूजेस के लिए किस टाइप के लैपटॉप पर्चेस करने चाहिए अब बात करते हैं आज की वीडियो के गेमिंग लैपटॉप के बारे में स्टार्ट करते हैं 50,000 रुपीज बिलो लैपटॉप से इस प्राइज में आपको मुस्टली चार प्रोसेशर मिलते हैं राइजन 5 5500H, राइजन 5 5600H, आई 5 11400H और आई 5 12450H प्रोसेशर विथ आर्टेक्स 2050 में में 50W TGP जिसके इसको कुछ ये रहे और आप इस मीडियाम सेटिम में कुछ इतने FPS तक की गेमिंग कर सकते हैं वीडियो डिटिंग की बात करें तो 1080p लेवल की वीडियो डिटिंग आप इन लैपटॉप में इसली हंडल कर सकते हैं और कॉलेज लेवल के सारे ग्राफिस ओरियंटेट टास्क आप इन लैपटॉ में इसली हंडल कर सकते हैं आपको 2024 में GTX 6050 ग्राफिस का डाले लैपटॉप पूरी तरह से अवाइट करने चाहिए अब बात करते हैं लैपटॉप की तो यह है Acer Aspire 7 i5-12450H प्रोसेसर विट आटेक्स 2050 55W TGP लैपटॉप 16GB DDR4 RAM जो अभी के टाइम पर मेंडेटरी है अ नॉर्मल 62% SRGB जो इस प्राइज पर ऐसी क्वालेटी ही मिलती है फुल साइज बैगलेट कीबोर्ड विट फिंगर प्रिंट सेंसर इसमें आपको सारे पोर्ट्स और बटन मिलते हैं वाइफाई 6C विच ब्लूटूथ 5.2 तो कनेक्ट्वीटी में भी आपको कोई इसू नह प्रिंटेंसिव टास्क हो वहाँ पर ये अदर लेट्टॉप से बेटर परफॉर्म करता है डियू टू टू टॉल से जारेसं प्रोसेसर नेस्ट लेट्टॉप है असू स्टफ एप 15 i5 11002 60H प्रोसेसर विथ आर्टेक्स 2050 70W TGP 16GB RAM विथ 512GB SSD 15.6 इंच फूल इस्टी 144 हर्ट डिस्पले विथ 62% sRGB और सेम मॉडल में आपको 17.3 इंच डिस्पले साइज भी मिलती है जिसमें आपको 165 हर्ट की रिफ्रेसर रेट मिलती है फूल साइज RGB वैकलेट कीबोर्ड वाइफाई 6 विथ ब्लूतूथ 5.2 48 बाट आउर की बैटरी विथ 150 वाट चार्जिंग ब्रीक तो ओवरॉल यह इस बजट में एक बेस्ट लैप्टॉप है आप दोनों लैप्टॉप में से कोई भी पर्चेस कर सकते हैं या आपको डिस की गेमिंग में आपको इतनी FPS मिलती है और FPS दिखाने का कारान यह है कि आपको यह पता रहे हैं कि आप जो लैप्टॉप पर्चेस कर रहे हैं वो गेमिंग में कितना परफॉर्म करता है इनमें दो लैप्टॉप आते हैं 1. S-Respire 7 i5 12450H RTX 3050 60W TGP 16GB DDR4 RAM 512GB SSD 15.6-inch FHD 144Hz Display with basic 62% sRGB Full-size backlit keyboard with all necessary ports 50Wh battery with 135W charging brick अब अगर आपको एक अच्छा बैटरी बैकप बाला लैप्टॉप चाहिए तो AsusBub F15 i5 11th Gen RTX 3050 with 75w TGP एक अच्छा option है 15.6-inch Full HD 144Hz Display with 62% sRGB Full-size RGB backlit keyboard Wi-Fi 6 with Bluetooth 5.2 connectivity इसमें आपको सारे ports मिल जाते हैं इंक्लूटिंग Thunderbolt 4 इसमें 90Wh की battery मिलती है जो अदर लैप्टाप से better battery backup प्रवाइड करती है तो आप इस laptop को especially battery backup के लिए consider कर सकते हैं अब बात करते हैं under 60,000 के laptop के बारे में तो अभी तक के सारे laptop में आप gaming, video editing, easily कर सकते हैं बट कोई भी laptop आपको एक color recorded display प्रोइड नहीं करता है और जब आप photo edit और color grading वाले task करते हैं तो आपको display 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 करेगी और इसको cover up करने के लिए आप Asus Creator 16x laptop पर्चेस कर सकते हैं i5 12450H processor with RTX 2050 50W TGP 16GB DDR4 RAM with 512GB SSD 16-inch Full HD IPS 120Hz display with 100% sRGB तो आपको color accuracy ले task में कोई दिक्कत नहीं आएगी full-size backlit keyboard Wi-Fi 6 with Bluetooth 5.2 सारे necessary ports इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं इसमें 50Wh की battery मिलती है with 120W charging brick और इसका weight है 1.8 kg ये laptop creator को target करती है with good processor and best display in this price range अगर आप अभी gaming laptop purchase करते हैं तो 6GB VRAM वाले graphics card एक best option है जिसमें आप कुछ इतने IPS तक की gaming कर पाएंगे i5 12 Gen और Ryzen 5 7 Gen with RTX 3050 6GB VRAM जिसके score आप देख सकते हैं कि ये कहां पर perform करते हैं अंडर 65,000 रूपीज में आपको Acer ALG i5 12 450H RTX 3050 6GB VRAM with 75W TGP 16GB DDR4 RAM with 512GB SSD 15.6 inch full HD display with 62% sRGB Full-size RGB backlit keyboard इसमें सारे necessary ports मिल जाते हैं Wi-Fi 6 with Bluetooth 5.2 54Wh की battery जो 3-4 hour का battery backup प्रवाइट करती है और ये laptop इस बजट में एक अच्छा laptop है 12 Gen CPU and RTX 3050 6GB VRAM GPU जो एक अच्छा combination देता है Next laptop है Leno IdeaPad Gaming 3 Ryzen 5 7535HX with RTX 3050 6GB VRAM 85W TGP MS Office lifetime के लिए 16GB DDR5 RAM with 512GB SSD 15.6 inch full HD 120Hz display Full-size backlit keyboard with सारे necessary ports and buttons Wi-Fi 6 with Bluetooth 5.2 इसमें आपको 60Wh की battery मिलती है जो around 4-5 hour का battery backup प्रवाइट करती है और ये laptop इस price में overall best laptop है विच Lenovo की branding, better performance और build quality अब बात करते हैं 70,000 की budget के बारे में तो इस budget में आप try करें कि आप थोड़ा wait करके sale के time पर इन में सो कोई एक laptop purchase कर सकते है i5-3450H with RTX 4050 75W TGP जो किसी भी 3050 laptop से बहुत ही ज़्यादा better performance देगा with DLSS support और urgent है तो अभी के time पर Lail G15 i5-3450HX RTX 3050 6GB VRAM 95W TGP और ये रहे इसके score इसमें इस segment का powerful CPU मिलता है with 3050 GPU जो एक अच्छा combination है 16GB DDR5 RAM with 512GB SSD 15.6-inch Full HD 120Hz display backlit keyboard with orange color keys Wi-Fi 6 with Bluetooth 5.2 सारे necessary ports इसमें आपको देखने को मिलते हैं 56Wh की battery जो आपको 3-4 घंटे का battery backup पूर आइट करेगी और इस laptop को weight है 2.6 kg जो थोड़ा heavy side है तो अगर आपको एक best performance CPU चाहिए तो आप Dell के साथ जा सकते हैं और अगर आपको video editing के लिए laptop purchase करना है तो Asus Creator 16X एक अच्छा option हो सकता है i5-12450H processor, RTX 4050, 45W TGP 16GB DDR4 RAM with 512GB SSD 16-inch Full HD 120Hz display with 100% sRGB जो color accurate होते हैं full-size backlit keyboard, Wi-Fi 6 with Bluetooth 5.2 सारे necessary ports and button आपको इसमें मिल जाते हैं इसमें 70 power torque की battery मिलती है जो आपको 5-6 घंटे का battery backup पूराइट करती है जो आपको usage पर repent करता है और इसका weight है 1.8 kg जो एक light weight side है तो ये laptop dedicated उनके लिए बना है जिने आप video editing वाले task करने हैं और एक color accurate display चाहिए आप इसमें gaming भी कर सकते हैं बट ये other RTX 4050 laptop जैसे performance नहीं दे पाएगा बट ये laptop light weight भी है और इसमें आपको better battery backup देखने को मिलता है जो एक एक अच्छा option है मैंने इस वीडियो में lock के कोई भी laptop cover नहीं किया है क्योंकि Intel variant में motherboard dead issue आते हैं और AMD में उतने अच्छे option नहीं है अंडर 65,000 लोपीस तक तो ये थे best budget gaming laptop जो आप purchase कर सकते हैं और किसी भी laptop में कोई doubt हो और कोई issue हो तो आप comment करके पूछ सकते हैं अगर आपको किसी भी product में extra cashback चाहिए तो आप मुझे इस्टाग्राम पर message भी कर सकते हैं वीडियो helpful लगी हो तो like करें और ऐसी tech related videos के लिए channel को subscribe करें धन्यवाग